पप्पु कंस्ट्रक्षन का संचालक हरी नारायन रवनियार पक्राव परी सके कछन 2013 तिस्तारिक सुक्रभार का दिन उनलाई नया बानेस्वर छेत्र बाटा पक्राव गरियेको हो बाके मा ठगीको मुद्दादर्ता बहायेको थियो तेसपची पक्राव पूर्जी जारी बहायेको रप्रहरी बॿत नया बानेस्वर ले ज़्युत्र बाटा पक्राव गरेको हो देरेलाय रवनियार को बारेमा धेरीकोरा था नहूना पनी सक्षा तेसकार आजा हामी एस विडियोमा आरफत तपेहरलाई हरी नारायन रावनियार को बारेमा रा उनको कालो सुची मा परेको कमपणी पपु कंस्ट्रक्षन को बारेमा जानकारी देने प्रयास गरने छौं। आउनुहोस बीडियो मा प्रवेश करौ। पपु कंस्ट्रक्शन का संस्तापक हरी नारायन प्रसाद रौनियार मदेशी गठमंदन का तर्फ बाट प्रतिनिदी सदसे मा निर्वाज पूर्व सामसद्धुन। रौनिया 2004 साल मा पपु कंस्ट्रक्शन भने निर्माण फर्म दरता गरायर निर्माण बेवसाय मा समलग्न भयका थिये। पहिले सानु आकार मा रहेको उनको कमपणी एति बेला देशके ठूलो निर्माण कमपणी भने को छो। आयोजना समयमा नसकनेर कामपणी गुणास्तर हीन गर्ने भनेर पपु बदनाम छो। एही कारण पटक पटक ओक्त कमपणी सडक विभाग को कालो सुचिमा समेत परिशकेको छो। राउनियार दुहाजजार तिरहत्तर चैत्र चोगते संखिय समाजबादी फोरम मा प्रवेश गरेका हुन। पपु कंस्रक्षन का माध्यम ले कमाय को धन को बलमा उनी पाठी प्रवेश को आठ महिना मैं सामसत उमिद्वार बनेर चुनापपनी जीते का इस्थानी हरु बताऊचन। फोरम प्रवेश अगी उनी कांग्रेस निकट का ठेकेदार भनी चिनिन थे। कांग्रेस निताहर को साथ संगत ले ठेक कापठा मा सफलता पायका रवनियार ले राजनितिक सफलता का लागी संगी ये समाजबादी फोरम लाय रोजे। चुनाब ताका पप्पु कंस्रक्षन को परवन्द निदेशक पदबाट अलग भयका रवनियार ले हाल छोरा सुमित रवनियार लाई मैनेजिंग डारिक्टर यानिकी परवन्द निदेशक बनायका छन। पप्पु सुमित कई पारिवारिक नाम हो। ये सगी निलम्बीद सामसद हरी नारायन रवनियार लाई ब्रस्टाचार मुद्धा मा विशेश अदालत ले साड़े तीन करोड रुपया जरिवाना को सजाय सुनायको थिय। रवनियार को कमपनी पप्पु कंस्ट्रक्शन ले गुणस्तर हीन पूल बनायको अभियोग मा अक्तियार दुरुपयोग अनुसंधान आयोकले दायर गरेको मुद्धा मा साड़े तीन बर्स पची फईसलार सुनावदै बिशेश अदालत ते उनिसाइत उनका छोरा सुमि जनही तीन करोड 62 लाक 29,000 रुपया जरिवाना को फईसला भायको थियो अन्ने 6 जनालाई कईद सहित जरिवाना र चार जनालाई सफाई को फईसला भायको हो बर्दिया सदनुकाम गुलरिया र बारबर्दिया नगरपाली का जोडने जपदी घाट को बबैपुल निर्मा इस असोज 2005 मा मुद्दा दायर गरे को थियो एस मुद्दा का प्रतिबादी रहे का कर्मचारी मनोस्रेष्ट भानु जोशी र र राजकुमार यादवलाई जनही 25,000 रुपया जरिवाना का साथे आट-ाट मैना कईद सजाय सुनाई ये को थियो तिने जना डिवीजन प्रासी मा इस्थापना भाय पची एसले ठूलो उचाई हासल गर्दय एसलाई नेपाल को उत्तिष्ट को बर्ग प्रमाणित कमपनी को रूपमा सुचिगरेत गरिये को छ बैपार पोटफोलियो को बिगत तीस बर्समा धेरे गुना बिस्तार भाय को छ जसमा दिर्गकाली परियोजनाहरू समा भेशन हरी नाराइन ततकालीन संगीय समाजबादी का तर्फ बाट परसा छेत्र नंबर तीन बाट प्रतनिती सभामा निर्वाचित भाय का थिये मुद्दा दायर भाय संगई उनलाई निलंबन गरिये को थियो अक्तियार दुरुपियोक अनुसंदान आयुकले विशेश अधालत मा प्रस्टाचार मुद्दा दर्था गरिपची सामसद रौनियार उन्नाईस असोज दुईहाज़ार पच्छतर देखी निलंबित भाय का थिये सामसद रौनियार ले दुईहाज़ार पच्छतर रा दुईहाज़ार सततर मा आफनो निलंबन फुक्वा गर्न मा गर्दै संगीय संग्षत सचिवाले मा निविदन दर्था गराय का थिये तर सचिवालेले संबनित निकाय बाट प्रस्टाचा न गरे को प्रमाणित न भाय को बंदै फुक्वा गरेन उक्त पूल निर्माण का लागी 22 असार 2068 मा पप्पु संग सम्जोता भाय को मा निर्माण को बर्ष न बिद्तै भत किये को थियो सोरा करोड रुपया लागत रहे को पूल निर्माण मा लावरभाई गरियेको थियो तथा गुणस्तर हीन सामागरी प्रयोक गरियेको बंदै अक्तियार को निस्कर्ष आफनो दियेको था जस पची अनुसंधान का क्रम मा डिविजन चड़क कारेले का परमुग सहित करमचारी र ठेकेदार साथ है निर्माण सामागरी विक्रेता माथी पनी ब्रस्ठाचार मुद्दा चलाईयेको थियो पप्पुका संचालक रवनियार संगीये समाजबादी फोरम नेपाल मा प्रवेश गरे पची कंस्ट्रक्शन को लापर बाही जनाई बड़ेको र कसरी पनी विरुवद गर्न नसकेको इस्थानी और को गुनासो रही रहेको थियो बिभिन्न अनलाइन समाचार पत्र पत्रिका हरवाट साभार गरिये पची आज कोईयो महत्तुपूर्ण विडियो तयार पार्ण हामी सफल भयका छों इसका लागी बिभिन्न सरोकार वाला पत्र पत्रिका लाई धन्ने बात ग्यापन गरना जाहन छों कर फाल पत्रिका छों अनलाः विस में डिखेने साथर आlection मुड़ा रहुर्ण डौर्ण डिगिन्न डिल्स गुि आनाक टिए ऑ्य सॉपगर गराण हागी पत्रिका टमोईस्ट अन्ट लागी जैबनें कोईड़ए फो ब्त्र शुबुीग झाल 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 झाल